गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू पंजाबी क्लास, कहानी तर्ती हेटला बोल्द, कहानी कार कुलवन सिंग विर्क आज बच्चियों असी बाप्पु ता पात्तर चित्रन करांगे, ते नाल ही नाल तर्ती हेटला बोल्द विशा ते अंतवी डिसकस करांगे पहला प्रशन तर्ती हेटला बोल्द कहानी दे अधार ते बाप्पु दा पात्तर चित्रन करो पहला पॉइंट जान पचान लडाई विच मारया गया है ते दूसरा खेती बाड़ी करदा है। उन बचे सेकिंड पॉइंट इक समझदार इंसान करम सिंग्दा पिता इक समझदार इंसान है ओ करम सिंग्दे दोस्त मान सिंग्दी छुट्टी बरबार नहीं करना 54 सी क्योंकि उसनों पता सी की फोज्जी नू छुट्टी बहुत प्यारी हुन्दी है इस करके उह अपने पुत्तर करम सिंग्दी मोत दी खबर उसते छुट्टी आए फोज्जी मित्तर मान सिंग्दू नहीं दसदा ते नाहीं करदा महोल सुग में होन दिनदा है ता जो मान सिंग नो शक्क न हो जावे उन बचे थर्ड क्वाइन कर आए महमान दी आओ पगत करन वाला बपो जी कर आए महमान दी आओ पगत चंगी तरह कर दे हन जदो मान सिंग अपने दोस्त करन सिंग दे कहन ते इनना देकर जान्दा है ता एह उजी खान पीन पक्खों चंगी सेवा कर दे हन पावे मान सिंगनों उनना दावतीरा कुछ ओप्रा ओप्रा जया लगदा है पर ओ उजी आउपगत विच कोई कमी नहीं रहन दिन दे नेक्स्ट पॉइंट नमबर चार वड़ी तो वड़ी गालनों चुपाउंड वेच माहिर बाप्पू जी दी सहन शक्ति इननी प्रबल है क्यों वड़ी तो वड़ी गालनों हजम कर सक्देहन पा में उहनादा पुत्तर करम सिंग मर चुक्या हुंदा है पर ओ मान सिंग अगे ए जाहर नहीं हून दिन दे की करम सिंग मर चुक्या है क्योंकि ओ नहीं चंदे सन की करम सिंग दी मोत दी खबर मान सिंग नूं होवे क्योंकि एक फोजी नूं छुट्टी बहुत प्यारी हुन दी है नंबर पंज समा संबालन वाल दाकिया जदू करम सिंग दी पैंशन देण आउंदा है तम मान सिंग उपर करम सिंग दा सारा पेद खुल जांगा है कि उस दी चुट्टी कट्टन आउंदी खबर दे नाल ही करम सिंग दी मोत दी खबर उस दे कर द्यानूं मिल गई सी ता करम सिंग दा पिता समा संबालन उजदे पास बैड़ के अपना आप हल्क का कर लेंदा है पुत्रा नों प्यार करन वाला करम सिंग दा पिता अपने पुत्रा नों बहुत प्यार करदा है ओ उन्ना दा सारा दर्द अपने सीने विच दबा के रखदा है ओ इक पुत्र नों देश तो कुर्बान कर चुका है दूसरे पुत्र अते पोत्रे दे फोज विच जान दे ना तों वी ओ सेहम जान दा है अगला पॉइंट जिम्मेवार इंसान करम सिंग्दा पिता अपनिया सारिया जिम्मेवारिया द्रिडता नाल निबाउंदा है ओह अपने पुत्तर दी मोद दी खबर उसते दोस्त पासों चुपाउंदा है कर दे सारी खर्च दा पार ओ अप आप ही चुकदा है करम सिंग्दे पुत्तर दी सारी जिम्मे वारी ओ अपने सिर लै लैंदा है नेक्स्ट कोईंट सेहन शील बाबे दी सेहन शक्ती बहुत प्रबल है ओ अपने पुत्तर दी मोत दी खबर नुवी दाड़वाट के सहलेंदा है बाबे दी सेहन शक्ती इस करके वद चुकी है क्योंकि जिन्ना पिंडादा ओ जम्पल है ओथों दे लोका दियां बहादरी दियां कहानियां बहुत परसीदहन इस करके ओ वड़ी तो वड़ी गालनुवी हजम कर जान दी शक्ती रखदा है ठीक है बच्चे next point तर्ती हेटला बोल बाबे दी उस तोलना किती गई है जिसने सारी तर्ती दा पार अपने सिंगां ते चुक्क्या होया है बाब्बा उस तोलवां सेहनशील है जो दूजियाँ दे पार नो होला करन ले होर पार चुकणा चाहुंदा है सो बच्चे लास्ट विच असी लिखांगे सो इस तरह सी आग सकते हां कि बाप्पु जी एक समझदार इंसान काराय मेह मानना दी आओ पगत करन वाला वड़्दी तो वड़्दी का चुपाउन विच माहिर समा समालन वाला पुत्रा नो प्यार करन वाला जिम्मेवार इंसान सेहनशील पात्तरदी रूप विच साढ़े सामने परता खुंदा है उन बच्चे असी अगला प्रेशन डिसकस करांगे सेकंड प्रेशन तर्ती हेटला बोल्द कहाणी दा विशा अपने शब्दा विच लिखो उत्तर तर्ती हेटला बोल्द कहाणी साढ़ी I.C.S.C. बोड द्वारा परवानत पुस्त काव कथा सम्मेदना विच दर्ज है ए कहाणी कुलवन सिंग विर्क जीदी मास्टरपीस रचना है कहाणी कार ने इस कहाणी नो मनोविज्यानक टांग नाल पेश किता है लेखक 21 रातलतों दो कहाणियां अरंब करदा है अते जहे चटके नाल कहाणी खतम करदा है कि पाठक मन एक सोच विच डुब के कहाणी बारे सोचण ते मजबूर हो जन्दा है कहाणी कार ने इस कहाणी विच माज्ये दे लोकादी बहादरी प्रहुनाचारी अते सहन शीलतानू बखुबी पेश किता है असल विच पंजाब एक सरहदी सूबा है इसलई पंजाब दे जम्मयाने नित मुहिमा पाप जिसने भी पंजाब विच जनम लेया है उना ने हमला वरादा डट के मुकावला किता है अते उहना दी याद अते बचाली किले कोट उस्रे होय हन था था मढ़िया ते समाधा हन जेडिया पिछलिया पीडिया विच इहना लोकादी पारत ते तावा करन वालेया नाल लड़न मरंदिया कहाणिया दस्दिया हन इसदे नाल ही लेखक ने बपूदी सेहन शक्ती नो ब्यान कीता है क्योंकि ओ दुज्यानों होला रखन लेई आप होर पार चुकदा है इससे करके कहाणी विच मान सिंग बापूजी दी तुलना तरती हेटले बोल्द नाल करदा है ठीक है बचे होन असी नेक्स्ट प्रेशन करांगे नेक्स्ट प्रेशन है बचे तरती हेटला बोल्द कहाणी दा अंत अपने शब्दा विच लिखो तरती हेटला बोल्द कहाणी दा अंत बड़ा ही दुखान तक हो निब्ड़ा है कहाणी दे अंत विच असी पढ़ दे हां कि जदो मान सिंग वापस जान दी त्यारी विच कर दी द्योडी विच बैठा हुंदा है ता अचानक एक डाकिया अंदा है ते आ के दस्दा है क्यों करम सिंग दी पैंशन लेके आया है ए सुन के दो कुवार मान सिंग दा सा कहला जया अंदा है उस दे सिर ते नक तो उतले हिस्से दी एक मुठ जेही मीटी जान दी है ते फिर अखा राही पानी नुच्ड नाल तिल्ली होन लग दी है उस समें करम सिंग दा कर अंदर गया होया उस दा पिता उस दा निकाज या मुंडा उसनू रोण विज मदद कर दे हन इस तरह अठा पहरादा दबा तिल्ला हो जन्दा है ते अत्रू वग तुर्दे हन इस तों बाद मान सिंग नू करम सिंग दे परिवार वल्लों खुल के गल ना करंदा कारण स्पच्ट हो जन्दा है ते नाल ही नाल ओ बब्बेदी सहन शक्तितों वारे वारे जन्दा है असल विच मान सिंग ने सुनया होया सी कि एक तोल है जो अपने सिंगा ते सारी तर्ती दा पार चुक के खड़ा रहन दा है उसनू इस तरह लगगा जिवे करम सिंग दा पिता ही ओ तोल सी जेडा पार थले दब्या होन पिच्चों वी लोका दा पार चुक्ना चहुंदा सी हुन बच्चे असी बापूजी दा पात्तर चितरन तर्ती हेटला बोल्द कहाणी दा विशा ते अंत हिंड्स दी मदर दे नाल डिसकस किते हार तुसी इस विच अपनी वोकेब्री देनुसार अपनी समझ देनुसार होर भी अडिशन कर सकते हो हुन तुसी इस तिन्नो प्रेशन अपनी पक्या कापियां ते नोट करने हन तानवाद